परेड की शुरुआत नहीं है ये बहुत खास मौका है और खास इसलिए क्यूंकि इतिहास में ये पहली बार हुआ है जब परेड की शुरुआत सेना के बैंड के साथ नहीं बलकि जोल नगाडों और पारंपरिक वादे यंत्रों के साथ हो रही है 112 महिलाओं का ये समूह कर्तव ये पत पर अपनी पहली प्रस्तूती दे रहा है और इसके बाद 90 मिनट की परेड का यहां पर आयोजन किया जाएगा परेड की शुरुआत होगी और ये खुबसूरत पारंपरिक वेश भूशा में 112 महिलाएं इन पारंपरिक वादे यंत्रों को बजाते हुए कर्तव पत पर नजर आ रही है नारी शक्ती का एक उधारण यहां पर प्रस्तूत करने की कोशिश इस बार के 75 गंतंत्र दिवस की जो थीम है उसमें नारी शक्ती को खासतोर पर सम्मिलित किया गया है और उसी की जलक यहां पर देखने को मिल रही है यह इतिहास में अपने आप में पहला मौका है जब इस तरह के पारंपरिक वादय यंत्रों के साथ परेट की शुरुआत हो रही है जिसमें ढोल नगाडे शंख इत्यादी शामिल है 112 महिलाओं का यह जुण जो चारखन च्छतीजगर महराश्चा मध्यप्रदेश से शामिल है निगाहें आकाश की ओर क्योंकि कानों में आ रही है हेलिकॉप्टर के रोटर ब्लेड्स की आवाज कोहरे के आस्मान में इनकी लाइट्स इनका प्रकाश देखता हुआ ध्वज फॉर्मेशन में चार मी सेवेंटीन हेलिकॉप्टर्स उड़ान भरते हुए सलामी मज की ओर फॉर्मेशन का नित्रत तो विंग कमांडर आनंद विनाएक अगाशे कर रहे हैं उनके साथ विंग कमांडर आदित जस्वाल राश्टिल ध्वज के साथ उड़ान भरते हुए उनके पीछे सेना के ध्वज के साथ विंग कमांडर शैलिंद कुमार सिंग और फ्लाइट लेटिनेंट आदित कुमार विंग कमांडर आश्टोष खंदूरी और विंग कमांड अविशेक शर्मा और स्कॉर्टन लीडर पूर्णिमा वायुसेना के ध्वच के साथ दर्शकों के ऊपर पुश्प वर्षा करते हुए शांदार दुरुष्य भव्य प्रारम्थ करतावे पत पर गंतांत्र दिवस की भवे परेट का नेत्रित्व संभाला है परेट कमांडर लेटिनन जनरल भवनीश कुमार जनरल ऑफिजर कमांडिंग डेली एरिया ने दूसरी पीडी के अधिकारी लेटिनन जनरल भवनीश कुमार जिनने दिसंबर 1989 को पैराशूट रेजिमेंट में न्यूक्त किया गया था डिवेंस सर्विसेस स्टाफ कॉलेज हाय कमांड और नाशल डिवेंस कॉलेज के पूर चात्र जनरल ऑफिसर ने नवंबर 2023 को जनरल और परेट कमांडर के ठीक पीछे अपने वाहन पर सवार परेट के दुट्य कमांड 2IC मेजर जनरल सुमित महता मेजर जनरल महता को जून 1992 में कमिशन प्राप्थ हुआ राश्टे रक्षा अकादमी खळग वासला और भारती एसेन्य अकादमी देहरादून के पूर्व छात्र मेजर जनरल सुमित महता उन्हें सिना कमांडरों और सिना ध्यक्ष प्रशस्ती पत्रों से सम्मानित किया जा चुका है सन 2010 में भारती राश्टुपती द्वारा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है परेट के 2IC मेजर जनरल सुमित महता करतावे पत्पर अब वो परमवीर वो युद्था जिन्होंने बाजी पलटी दुश्मन को नाकों चने चबा दिये मौत से आँखों में आखें डाल कर जूजे और वीरता की कहानिया बन गए स्वागत कीजिए परमवीर चक्र और अशोक चक्र से सम्मानित वीरों का परमवीर चक्र से सम्मानित सुवधा मेजर ऑनरेरी कैप्टन योगेंद्र सिंग यादव और सुवधार मेजर संजय खुमार और इनके वाहन के ठीक पीछे अशोक चक्र से सम्मानित मेजर जनरल सी ए पिठावाला सिवा निवरित लेटिनन करनल जस्राम